इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे प्लेयर्स एंड कंटेंट क्रिएटर्स के बारे में जिन्होंने इस सीन को ग्रो करने में काफी मेजर रोल प्ले किया है, बट अब उन्होंने अपनी content creation journey and e sport journey से रिटायरमेंट ले लिया है। सी, इनमें कुछ ऐसे प्लेयर्स एंड क्रिएटर्स हैं जो 2018 और 2019 के समय आए, पर काफी पहले ही उन्होंने esports को एज अ करियर मानना छोड़ दिया था। ऑल्सो आप में से काफी लोग esports में नए हो एंड मैं इन प्लेयर्स को आप लोगों से इंट्रोड्यूस करवाने वाला हूँ because in some ways they helped a lot in building this ecosystem. By the way, ये मेरी खुद की सीरीज है। For more contacts visit my Instagram. वैसे I tried my level best to find the reason why they ended the esports and content creation journey, but most of them are not even active on their socials. पर मेजरली इस सीरीज में सभी प्लेयर्स एंड क्रिएटर्स के डिसकंटिन्यूएशन का रीजन ऑलमोस्ट सेम ही है। For example irrelevancy, downfall and instability. Anyways, like करो अगर तुम लोग Panda फैन हो, सब्सक्राइब करो अगर तुम लोग mortal फैन हो, और शेयर करो अगर तुम लोग saggy के फैन हो। Coming back, let's start with one of the biggest content creator of PUBG mobile, Panda AK Tobias Nass. जाने दो। इनका जन्म इंडिया से तकरीबन साढ़े छह हजार किलोमीटर दूर अपलैंड स्वीडन में हुआ। 1997 में जन्मे Panda ने अपनी यूट्यूब जर्नी वैसे तो 10 साल पहले ही शुरू कर दी थी, बट उस समय वो Clash of Clans, Castle Clash and Mobile Legends जैसे गेम खेला करते थे before he started playing PUBG. Then and there PUBG mobile launch हुआ एंड उन्होंने 6 सितंबर 2018 को अपनी पहली pubg मोबाइल वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करी। धीरे धीरे स्टार्टेड ग्रोइंग एंड अपने हाई किल्स गेम प्ले की वजह से लोग उन्हें जानने लगे। फिर चाहे वो क्लासिक हो या टीडीएम में 40 किल्स, लगभग 1300 वीडियोस अपलोड करने के बाद उनको ये गेम काफी बोरिंग लगने लगा एंड ऑन 8 सितंबर 2023 उन्होंने अपने चैनल पर ऑफिशियली अपना स्टेटमेंट रिलीज किया, जिसमें उन्होंने बताया दैट उनको अभी गेम खेलने में बिल्कुल मजा नहीं आता है और उनके अकॉर्डिंग वो एक लूप में फंस गए थे। एंड नॉट ओनली दिस, उनको अपने चैनल पर व्यूअरशिप में एक डिक्लाइन भी देखने मिला। इसके बाद उन्होंने अपने चैनल पर रिएक्शन वीडियोस डालकर इंडियन ऑडियंस को और मिल करना स्टार्ट किया और साथ ही में उन्होंने व्लॉग्स भी बनाना स्टार्ट किया एंड बीच बीच में वो गेम प्ले वीडियोस भी डालते थे, बट नॉट एक्टिवली। करंट की बात करें तो is getting decent amount of viewership, but उनकी व्यूअरशिप में काफी डिक्लाइन देखने मिला आफ्टर 2022। इसके अलावा उनके तीन और भी चैनल्स हैं जिन पर टोटल 45 मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और इधर मेरे 45 के भी नहीं हो पा रहे। अब ग्रोथ से मुझे पता नहीं क्यों Lord Saggy की याद आ गई। ऑल्दो ग्रोथ एंड saggy का कोई लेना देना नहीं है, but let's talk about Lord Saggy. वैसे इन्होंने esports को खुद नहीं छोड़ा, इनको छुड़वाया गया है, या तुम लोग ये भी कह सकते हो कि इनको अपने साथ कोई खिलाता नहीं है। इन्होंने अपनी esports जर्नी की शुरुआत सेकेंड अक्टूबर 2021 से करी। पहले तो ये टीम सेल्सियस esports में डोमिनेट किया करते थे, पर बाद में उनको और भी ज्यादा डोमिनेट करना था, इसलिए उन्होंने टीम एनिग्मा जैसी रेपुटेड ऑर्ग में जाके डोमिनेट करने का सोचा। काफी टूर्नामेंट्स खेलने के बाद एक लाइव स्ट्रीम के दौरान उनकी जादुई शक्तियां लोगों के सामने आ गई। जहां तक सब ठीक था, बट उन्होंने ये चीज सिड भाई को कन्फेस कर दी। लेटर उन्हें कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए बैन मिला and after an year and so उन्होंने फिर से कमबैक करने का सोचा, पर जनता का इतना प्यार मिलने की वजह से उन्हें फिर से कम्युनिटी से बाहर कर दिया गया, क्योंकि जनता ने इन्हें हर जगह प्यार दिया। इन्होंने अपनी जर्नी के दौरान कुल 20 इवेंट्स खेले जिनकी कुछ ऐसी स्टैंडिंग्स रही, पर जीता सिर्फ एक। भाई क्या फायदा है ऐसे जादू का जिसको लगाने के बाद भी परफॉर्मेंस नहीं आ रही। वैसे ऑन अ सीरियस नोट, तुम लोगों को हर जर्नी से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल saggy के केस में तुम्हें उससे ये इंस्पिरेशन लेनी चाहिए कि हैक करते समय तुम्हें कौन कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए, जैसे कि टीडीएम जैसी जगहों पर हैक लगाकर खेलना। वैसे जर्नी से मुझे इंडिया के one of the biggest content creator and retired esports athlete की याद आ गई, जब भी हम लोग pubg मोबाइल की बात करते हैं, हमारे जहन में सबसे पहले mortal का नाम आता है। तुम लोगों का तो मुझे नहीं पता, बट मैंने pubg मोबाइल को सीरियसली लेना स्टार्ट किया था जब मैंने mortal को देखा। इन शॉर्ट हम बात करने वाले हैं mortal के बारे में, जहां से इस pubg मोबाइल अथवा भारतीय खेल समुदाय की शुरुआत हुई। वेल, उनकी जर्नी एंड उनके अराउंड कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स को मैं आगे आने वाली वीडियोस में कवर करूंगा, but let's talk about his overall journey and उन्होंने esports से रिटायरमेंट क्यों लिया। 1997 में जन्मे mortal ए नमन माथुर ने अपनी यूट्यूब जर्नी 2016 में ही स्टार्ट कर दी थी। He used to upload Mini Militia and Doodle Army gameplay videos and he was not that serious about YouTube. But जब pubg मोबाइल इंडिया में लॉन्च हुआ तो उन्होंने कैजुअली इसकी tips and tricks videos and game play videos डालना स्टार्ट किया। भाई के एक किल ने उनका करियर बना दिया, मेरा मतलब एक वीडियो ने। 21 अक्टूबर 2018 को उन्होंने एक वीडियो अपलोड करी जो कि काफी वायरल भी हुई। इस वीडियो से उनको एक मेजर चंक मिला एंड इतना काफी नहीं था कि उन्होंने esports में एंट्री ली team soul से और अपना पहला टूर्नामेंट खेला, that was PUBG mobile India series 2019। और इस इवेंट में उन्होंने लिटरली एक ग्रेनेड से इस कम्युनिटी को एस्टेब्लिश किया। इसको हम लोग आगे आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे, बट फिलहाल उन्होंने 2019 में कई टूर्नामेंट्स खेले और जीते भी, बट 2020 में ही उनका गेम प्ले काफी डाउन हो चुका था। आफ्टरवर्ड्स team soul ने 2021 में अब तक के सबसे हाइप लाइनअप की अनाउंसमेंट करी, जिसमें पांच प्लेयर्स थे, mortal, Viper, Rega, Scout and Mavi. And वो लाइनअप बहुत ही बुरी तरीके से फेल हुआ और इसी की बात से mortal ने एक्टिवली esports खेलना छोड़ दिया। mortal ने esports से रिटायरमेंट लेने पर कुछ ऐसा रिप्लाई दिया, तो गाइस बहुत ट्राई किया पर अब हमसे esports नहीं हो पा रहा है। हम साला डीपी में फोर एक्स फिट करते रह जाते हैं और कोई हमको साला एम फोर सिक्स एक्स से बूम बाम देके चला जाता है बे। Well, jokes apart, he has delivered the most to this scene and ecosystem. Okay, so कुछ ऐसी रही mortal की e-sport जर्नी, बट करंटली वो s8ul एंड team soul के ओनर है and not only this, he is a full time content creator. उनके चैनल पर 7 मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। ऑल्दो उनकी व्यूअरशिप में एक काफी मेजर डिक्लाइन है, but still he is the OGs of this scene. Well, OGs की बात हो ही रही है तो हमारे नेक्स्ट प्लेयर हैं टीम axom से ghastly भाई। वेल, axom ghastly से रिलेटेड ज्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है because he was never mainstream, but anyways Ghastly Bharat के पूर्व में स्थित आसाम से बिलोंग करते हैं and he was well known for his game play and montages. तुम लोग ओवरथिंक करो उससे पहले बता दूं, ये इस एरा से बिलोंग नहीं करते हैं, ये 2018 और 2019 वाले गोल्डन एरा से बिलोंग करते हैं। उन्होंने अपनी यूट्यूब जर्नी 2018 में इस वीडियो से शुरू करी। उनके साथ उनके कुछ टीममेट्स भी थे और उन्होंने PMIS 2019 से esports में एंट्री ली थी। टीम axom के साथ कई टूर्नामेंट्स खेलने के बाद उनकी टीम को टीम इनसेन ने 2020 में एक्वायर कर लिया था। वेल, अपेरेंटली इसके बाद उन्होंने एक्टिवली esports को खेलना छोड़ दिया and he joined Team Insane as a content creator. But to be honest, he was a deadly player of that era. Current की बात करूं तो उन्होंने अपनी लास्ट लाइव स्ट्रीम लगभग 9 महीने पहले करी थी, बट आर्ग्यूएबली अब वो gaming कैजुअली करते हैं, फिर चाहे वो वैलोरेंट हो या bgmi. अब हमारे नेक्स्ट क्रिएटर pubg के one of the biggest content creator हैं, but I know majority of the audience उनको नहीं जानती होगी बिकॉज ये भी कभी मेन स्ट्रीम नहीं हो पाए। He was a emulator player. I am talking about Ron Gaming, A K Raunak Makhodia. Ron Gaming का जन्म भारत के वेस्ट रीजन गांधीधाम गुजरात में हुआ। उन्होंने भी अपनी यूट्यूब जर्नी 2016 में स्टार्ट कर दी थी, जहां पर वो GTA 5 की गेम प्ले वीडियोस अपलोड किया करते थे। एंड pubg मोबाइल लॉन्च के बाद उन्होंने pubg मोबाइल की वीडियोस डालना स्टार्ट किया, जिससे उनकी ग्रोथ काफी क्रेजी हो गई थी।
एंड सिर्फ एक साल के अंदर यानी ट्वेंटी सेकंड फेब 2019 को ही उन्होंने अपने चैनल पर वन मिलियन सब्सक्राइबर्स भी हिट किए। और यहाँ पर मेरे थर्टी के करने में भी मौत आ रही है। Well to be more specific, उनकी गेम प्ले वीडियोस काफी वायरल जाती थी। उनके चैनल की मोस्ट व्यूड वीडियो पर 27 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज हैं। चैनल पर overall 1.39 billion views and 4.5 million से भी ज्यादा subscribers. But he was and he is really hard working because इस स्पैन में उन्होंने 2000 वीडियोस अपलोड करी, which is insane to be honest. And you know the fun part is he is married now and उन्होंने अभी तक अपना फेस भी रिवील नहीं किया है। एंड लाइक मी, मैं हंड्रेड के पे कर दूंगा, इसलिए सब्सक्राइब करो। एनीवेज, करंट की बात करूं तो उन्होंने bgmi का कंटेंट एक्टिवली बनाना काफी पहले बंद कर दिया था। ऑल्दो उन्होंने अपनी लास्ट bgmi video 23 सितंबर 2023 को अपलोड करी थी, जिसके बाद वो अलग अलग गेम्स ट्राई कर रहे हैं। उनके डाउनफॉल के काफी सारे रीजंस हैं। टू बी मोर प्रिसाइज, उनकी वीडियोस काफी ऑथेंटिक होती थी जो उनके व्यूअर्स को काफी पसंद आती थी। बट ऑब्वियसली अगर आप लंबे समय तक किसी एक पर्टिकुलर चीज को कंज्यूम करते हो तो कुछ समय बाद वो आपको उतना हिट नहीं कर पाती है। रॉन के केस में उन्होंने ऑथेंटिक ही रहने का सोचा, जिसकी वजह से उनकी व्यूअरशिप में काफी मेजर डिक्लाइन देखने को मिला। He was barely getting 100 K views on his BGMI game play videos and not only this, उन्होंने अलग अलग गेम्स ट्राई किए जो उनके केस में वर्कआउट नहीं कर पाया। एंड ये सिर्फ दो रीजंस नहीं है जिनकी वजह से उनका डाउनफॉल आया। इनफैक्ट मार्च 2021 में उनकी अपने फ्रेंड mayur gaming के साथ काफी मेजर controversy हुई, जिसमें मेजोरिटी ऑफ द ऑडियंस ने मयूर भाई का हाथ थामा। इस controversy को हम लोग डिवोल्यूशन वाली सीरीज में कवर करेंगे, बट फिलहाल let's talk about the OGest of the OG Paan Singh A K Aditya Sehrawat. While researching I thought Thug, Mafia, Nova King, Scout जैसे कई बेहतरीन प्लेयर्स ने इंडिया का पहला टूर्नामेंट खेला है। बट जब मैंने अच्छे से रिसर्च किया तब मुझे पता चला दैट इनसे भी पहले 20 टीम्स ने 21 अक्टूबर 2018 को इंडिया का पहला pubg मोबाइल का टूर्नामेंट ऑलरेडी खेल रखा है and Paan Singh is amongst one of them. Later उन्होंने सांगवान जैसे प्लेयर्स के साथ अपनी लॉबी शेयर करी। उन्होंने अपनी esports जर्नी की शुरुआत एक अंडरडॉग टीम से करी। उन्होंने इंडिया का पहला pubg मोबाइल का टूर्नामेंट खेला, that was PUBG mobile campus championship India 2018। उस इवेंट में उनकी डिसेंट सिक्स पोजीशन रही। अब 2019 में उन्होंने टीम जीरो डिग्री esports को ज्वाइन किया एंड कुछ इवेंट्स खेलने के बाद 2020 में उन्होंने काफी टीम्स के साथ अपनी जर्नी शेयर करी। उनमें majorly U Mumba esports, Marcus gaming and Element esports जैसी कई बेहतरीन टीम्स थी। अपने esports करियर में कुल 40 इवेंट्स खेलने के बाद उन्होंने फाइनली 2021 में esports को छोड़ दिया एंड उन्होंने अपने करियर में सिर्फ एक ही इवेंट जीता। Now esports छोड़ने का ऑफिशियली उन्होंने कोई स्टेटमेंट या रीजन तो नहीं दिया, बट मैड esports के ओनर ने बताया उन्होंने esports से रिटायरमेंट ले लिया है टू परस्यू हिज जॉब। तो ये थे हमारे इस एपिसोड के कुछ हीरोज जिन्होंने इस इकोसिस्टम के बिल्डअप में काफी हेल्प करी है। इस सीरीज में हम काफी प्लेयर्स एंड कंटेंट क्रिएटर्स को इंक्लूड करने वाले हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, make sure to hit that like and subscribe button. और अगर कुछ ज्यादा ही पसंद आ गई हो तो अपने ओजी फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो जरूर शेयर करना। बाय द वे तुम लोग कमेंट सेक्शन में मुझे कॉल आउट करो। उससे पहले बता दूं, ये सीरीज मैंने कहीं से चुराई नहीं है और ना ही कहीं से इंस्पिरेशन ली है। इस सीरीज की प्लानिंग मैंने सितंबर 2023 में कर ली थी, बट अनफॉर्चुनेटली इतने मल्टीपल प्रोजेक्ट्स होने की वजह से इतना ज्यादा डिले हुआ। मैंने सारे प्रूफ्स मेरे Instagram हाईलाइट्स में अपलोड कर दिए हैं, जरूर जाकर चेकआउट करना एंड अगर जा ही रहे हो तो फॉलो भी कर लेना।